बीजेपी में रहकर आला कमान को घेर लेने का जिगरा रखने वाले एक गाधी परिवार के लाल वरुन गाधी इन दिनों कहीं नजर नहीं आ रहे हैं पिलिभीत से टिकट कटने के बाद पूरी लोकसभा चुनाओं में भी वो कटे कटे ही रहें हाला कि उनकी मा मेनका जरूर सुल्टानपूर में अपनी जीत की कोशिस में लगी रहें लेकिन हार के बाद वो भी पिक्चर से आउट हो गई हैं अब दोनों मा बेटे कहा हैं इसक जून को संजे गांधी की 44 पुनितिती प्रश्वरधांजली देते हुए कोटोश ट्वीट किये थे जिसे वरुन ने भी रिट्वीट किया था पर उसके बाद उनकी भी कोई जानकारी किसी के पास नहीं है कि वो कहां है जबकि इस बीच बहुत सारी राजनेते गटनाएं गट चुकी है जिस पर उनका रियक्सन आना चाहिए था पर ऐसा कुछ हुआ नहीं अभी तक सिर्फ खामोशी है ऐसे में सवाल यह है कि क्या वरुन गांधी और मेंका का सियासी तोर पर शांत होना किसी बड़े तुफान के आने का संकेत है या राजनीत में उनका गटना कि इसी मजबूरी के तरफ इशारा करता है वजह कुछ भी हो लेकिन यह शांती सियासी पंडितों को भी भा नहीं रही वैसे तो मेंका गांधी कई बार की सांसत रह चुकी है और उम्र के जिस पड़ाओ पर है तो वो आगे चल कर चुनाओ ना लड़े तो कोई बहुत बड़ है क्योंकि उनकी पहचान ही एक्टिव नेता के तौर पर नहीं है जो जन्मानस से जुड़े मुद्व पर मुखर हो कर बोलता रहा है लेकिन वरुन ने इन दिनों सब कुछ छोड़कर खामोशी ओड़ ली है क्यों पता नहीं यह खामोशी कब तूटेगी यह भी पता नही इस बार तो बीजेपी ने उन्हें टिकट भी नहीं दिया था और अगर आगे भी यही सिलसिला रहा तो क्या वरुन राजिनी चुड़ देंगे जिसके तैयारी वो आज से ही कर रहे है ऐसे सवाल तो सैकड़ों है लेकिन इसका जवाब फिलहाल किसी के पास नहीं है आपको वरुन और मेनका की खामोशी पर क्या लगता है कमेंट करके जरूर बताएं